नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Flipkart एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब OTP nahi aata है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि Flipkart एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब OTP nahi Aa Raha hai तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो गाइस, आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की नोटिफिकेशन बार को ओपन करना है। नोटिफिकेशन बार को ओपन करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको चेक करना है कि अपने मोबाइल का डाटा बरोबर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगर अपने मोबाइल का डाटा बरोबर नहीं चल रहा है तो गाइस, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करना है। एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने मोबाइल का डाटा बरोबर चलने लग जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने मोबाइल का डाटा बरोबर चलने के बाद भी गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Flipkart एप्लीकेशन में OTP nahi Aa Raha hai. तो गाइस, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसके माध्यम से Flipkart एप्लीकेशन में OTP आना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, Flipkart एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Flipkart एप्लीकेशन में OTP nahi Aa Raha hai. तो गाइस, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फोर्स स्टॉप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Flipkart एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर हो चुका है। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप Flipkart एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर करने के बाद Flipkart एप्लीकेशन में OTP आना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस, कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।